हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है cricket11 Master। तो अभी हम बात करने वाले हैं ZTB vs PCK के बीच में होने वाले पहले मुकाबले की। E C S T ten के ग्रुप सी का ये पहला मुकाबला है। पराग सीसी मतलब पराग की टीम आपको खेलती हुई दिखेगी टर्की के क्लब के खिलाफ। टर्की का कौन सा क्लब है? Zeytinburnu क्लब है ये, और ये पहली बार ई सी एस खेल रहा है। तो अभी के लिए अगर आप देखोगे तो ZTB के प्लेयर्स को इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं होगा, बट PCK मतलब पराग किंग्स जो है उनको बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस और इन सारे के सारे प्लेयर्स ने ना भैया बहुत ज़्यादा मैचेस खेले हुए हैं। अभी यहाँ पर हम पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस कर लेंगे। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा। telegram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्लस साथ में आपको कमेंट सेक्शन में भी देखने को मिल जाएगा। कहीं पर भी क्लिक करोगे तो telegram पर आप आ जाओगे। पहला मुकाबला है ग्रुप सी का, यूरोपियन क्रिकेट लीग मतलब ई सी एल हो रही है। और उसके बाद अगर आप देखोगे तो किस किस के बीच में खेला जाएगा, यहाँ पर ज़फ़र और पराग सीसी किंग के बीच में खेला जाएगा। 21 तारीख मतलब आज के दिन 1:30 बजे आपको ये मैच कार्टेमा ओवल में लाइव देखने को मिलेगा। स्पेन में ही ज़्यादातर मैचेस होते हैं ई सी एस के, क्योंकि स्पेन आ, मैंने अभी अभी देखा कि ये जो ग्राउंड है ना वो भैया इनके एयरपोर्ट से बहुत ज़्यादा पास है और बिल्कुल मिडल ऑफ द सिटी है, तो कहीं से भी आप बहुत जल्दी पहुंच सकते हो। अब अगर आप यहाँ पर लाइव देखना चाहते हो फैन कोड पर देख सकते हो, या नहीं तो यूट्यूब चैनल पर देख सकते हो यूरोपियन क्रिकेट नेटवर्क के। अब वेदर रिपोर्ट की अगर हम बात करें, 10 डिग्री सेल्सियस आपके पास टेम्परेचर है, 87% ह्यूमिडिटी है, 8 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से यहाँ पर विंड चलती हुई दिखेगी। तो ये थोड़ा सा ज़्यादा आपको देखकर चलना पड़ेगा, क्योंकि भैया यहाँ पर स्पेन में जब विंड चलती है ना तो बॉल बहुत ज़्यादा स्विंग होती है, और वो जो स्विंग होती है वहाँ पर फिर बैट्समैन खेल नहीं पाते हैं। अगर बहुत ज़्यादा हवा चलती है, मतलब मानकर चलो 10-15 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चलने लग पड़ती है, तो स्विंग बहुत ज़्यादा होगी बॉल। उसके बाद अगर आप pitch report की बात करोगे तो यहाँ पर अभी के लिए बैट्समैन फेवरेबल और ई सी एस के ज़्यादातर मुकाबले बैट्समैन फेवरेबल ही होते हैं। छोटी बाउंड्रीज बनाई जाती हैं और छोटी बाउंड्रीज की वजह से रन्स बहुत ज़्यादा पड़ते हैं। अब अगर जौन सी भी टीम यहाँ पर टॉस जीतेगी वो यही चाहेगी कि पहले बैटिंग करे, क्योंकि रन्स यहाँ पर डिफेंड करना थोड़ा सा ज़्यादा आसान हो जाता है। प्रीव्यू की अगर आप बात करो तो दोनों की दोनों टीम पहला मुकाबला खेलने वाली है। और ज़फ़र की अगर आप बात करो तो भैया कई सारे नए प्लेयर्स आपको देखने को मिलेंगे और कई सारे पुराने भी हैं जिन्हें टर्की के लिए टी ट्वेंटी आईज खेल रखे हैं। जैसे यहाँ पर ओनूर आपके पास है, गोतन अल्टा आपके पास है और यहाँ पर खुल्लम कैलेंडर आपके पास है। रशीद की अगर आप बात करोगे तो भैया रशीद ने ना काउंटी भी खेल रखी है। प्रयाग सीसी की अगर आप बात करो, कई सारे प्लेयर, कई सारे बहुत बढ़िया प्लेयर्स हैं।
2020 में शुरू हुआ था प्राग सीसी में टी टेन खेलना, जब ड्रीम इलेवन ने यहाँ पर स्पॉन्सर करा था। वहाँ से अगर आप देखो कई सारे प्लेयर्स हैं, सुदेश, अरुण, कुशल मेंडन और यहाँ पर शरण आपके पास है। चारों के चारों प्लेयर बहुत बढ़िया हैं, आउटस्टैंडिंग है, बॉलिंग बैटिंग दोनों करवाते हैं, बट कुछ प्लेयर्स ने बॉलिंग करवाना छोड़ दिया, वो अभी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ज़फ़र की अगर आप बात करो, विकेट कीपिंग सेक्शन में सिर्फ और सिर्फ ओनूर है, right hand batsman, right arm fast bowler, ठीक है। टी ट्वेंटी है जो इंटरनेशनली टर्की के लिए टी ट्वेंटी आई खेल रहे हैं, चार मुकाबले खेले हैं, फोर्टी टू रन कर रखे हैं। हाईएस्ट स्कोर की अगर आप बात करो सोलह, एवरेज जो है वो चौदह की है, स्ट्राइक रेट सेवेंटी वन, चौके पाँच जड़े हैं, ओवर दस और विकेट तीन। तो बॉलिंग करवाता है normally, but wicket keeping section में दे रखा है ड्रीम इलेवन ने, और ड्रॉप भी कर सकते हो और ले भी सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब अगर आप यहाँ पर देखोगे जो टी ट्वेंटी नॉर्मल खेले हैं, दो हज़ार उन्नीस में एक इनका टर्की चैंपियनशिप हुई थी, वहाँ पर इसने मुकाबले खेले हैं। चार मैचेस में रन्स अगर आप देखो तीस, हाईएस्ट स्कोर चौदह, ओवर नौ और विकेट ज़ीरो। तो मानकर चलना कि ये प्लेयर आपको बॉलिंग करवा कर ही देकर जाएगा। ग्रैंड लीग खेल रहे हो, ग्रैंड लीग में अगर ये प्लेयर मतलब मानकर चलो कि अगर ये playing 11 में आता है तो आराम से आप इस प्लेयर को पिक कर सकते हो। अहमद की अगर आप बात करो, राइट हैंड बैट्समैन आपके लिए, right arm medium fast bowler आपके लिए, टी ट्वेंटी आई इंटरनेशनल में चार मैचेस में रन्स अगर आप देखो चार, ओवर तेरह और विकेट ज़ीरो। इसकी सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है क्योंकि टी ट्वेंटी आई इसके ही ज़्यादातर प्लेयर्स के stats मिले हैं, इनके ज़्यादातर प्लेयर्स के मतलब मान नीचे मैं अभी आपको दिखाऊंगा कई सारे प्लेयर्स के stats नहीं भी मिले हैं। उसके बाद अगर आप टी ट्वेंटी की बात करो, तीन मैचेस खेले, वही ये जो टर्की चैंपियनशिप हुई थी वहाँ की मैं बात कर रहा हूँ। रन्स ग्यारह, हाईएस्ट स्कोर छः, ओवर दो, विकेट एक, तो इतना ज़्यादा खास प्लेयर है नहीं। उसके बाद अगर आप यहाँ पर उतांगू की अगर आप बात करो, तीन मैचेस में रन चार, राइट हैंड बैट्समैन, ये भी टर्की के लिए इंटरनेशनली खेल चुका है टी ट्वेंटी आई, तो वो तीन मैचेस में सिर्फ और सिर्फ चार रन। नीचे अगर आप आओगे एक दो तीन चार, ये चारों प्लेयर्स के stats नहीं मिले हैं, बिल्कुल नए प्लेयर्स हैं, बिल्कुल अभी अभी जैसे ना ज्वाइन करा। अहमद इलिच की अगर आप बात करो, टू फोर फोर रन। अब आप कहोगे इतने ज़्यादा रन्स कैसे कर रहे हो, इतने ज़्यादा मैचेस कैसे खेल रखे हैं, पाँच हज़ार रन्स कैसे कर रखे हैं, काउंटी खेलता है प्लेयर और आ, खेलता भी बहुत बढ़िया है। और अगर आप देखो तो ईलिंग एक टीम है उसके लिए खेलता है ये प्लेयर। यहाँ पर 2021 की अगर आप बात करोगे 27 मैचेस में चार चार सौ तिहत्तर रन कर रखे हैं, हाईएस्ट स्कोर 76, एवरेज 20 का है, ओवर 63 और विकेट 0। तो ये चीज़ ध्यान रखना कि ये प्लेयर बॉलिंग तो करवाता है बट विकेट इतनी खास नहीं चटका पा रहा है। और ऑलराउंडिंग सेक्शन की अगर आप बात करो, रशीद आपके पास, ये भी प्लेयर काउंटी खेलता है, बहुत बढ़िया प्लेयर है वैसे। 91 मैचेस में रन अगर आप देखो 439, हाईएस्ट स्कोर की अगर आप बात करोगे 48, ओवर 785, विकेट 156, पाँच विकेट ऑल पाँच बार। लास्ट मैच जो खेला था वो 2019 में खेला था मेरे stats के हिसाब से। ट्वेंटी फोर मैचेस में रन अगर आप देखो 111, हाईएस्ट स्कोर 40, ओवर 247, विकेट 57, पाँच विकेट ऑल एक बार। अली सैटन की अगर आप बात करो, right hand batsman, left arm medium fast bowler, टर्की चैंपियनशिप खेला था ये प्लेयर भी, चार मैचेस में रन अगर आप देखो सात, हाईएस्ट स्कोर चार, ओवर एक और विकेट एक। और जो टर्की चैंपियनशिप हुई थी वो हुई कब थी? वो हुई थी 2019 में ही हुई थी वो भैया। 2020 में कोई मैचेस नहीं हुए टर्की में, 2021 में कोई मैचेस नहीं, बहुत कम मैचेस हुए हैं टर्की में 2021 में। नीचे अगर आप आओगे दाऊद की सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है ड्रीम इलेवन पर, पर अभी के लिए इसके stats नहीं है। फिर उसके बाद आल्टा की अगर आप बात करो, चार मैचेस में रन अगर आप देखो बारह, हाईएस्ट स्कोर आठ का है, ओवर चौदह, विकेट तेरह, तीन विकेट हॉल दो बार, पाँच विकेट हॉल एक बार। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बढ़िया प्लेयर है बॉलिंग सेक्शन में टर्की के लिए। और अगर आप देखो टर्की चैंपियनशिप जब हुई थी वहाँ पर आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस रही थी। तुरहान की अगर आप बात करो, राइट आर्म फास्ट बॉलर आपके लिए टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में जो चार मैचेस खेले उसमें आठ ओवर करवाए हैं, विकेट दो। और जो डोमेस्टिक खेले हैं उसमें भी चार मैचेस में आठ ही ओवर करवाए हैं और उसमें विकेट भी दो ही चटकाई हैं। उसके बाद अगर आप देखो मैसिट आपके पास है, right hand batsman, right arm fast bowler, नौ मैचेस में रन अगर आप देखो fifty two, highest score thirty two का है, ओवर ट्वेंटी वन, विकेट सत्रह, तीन विकेट हॉल चार बार। बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कम है, बहुत आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। और ऐसे खुर्रम है, इसकी सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कम है। राइट हैंड अगर आप देखो तो दस मैचेस में दो सौ सत्ताईस रन कर रखे हैं और विकेट भी। सभी के लिए मैंने भी ट्राई नहीं करा है, पता नहीं playing 11 में आएगा नहीं आएगा, बट हाँ playing 11 में आता है, आराम से ट्राई कर सकते हो। छः पाँच का रेशो बन सकता है, वैसे मैं सात चार के रेशो के साथ जाऊंगा और सात चार का रेशो क्यों बनाऊंगा वही मैं आपको बताऊंगा अभी आगे। अब अगर आप प्रयाग सीसी किंग्स की बात करोगे, विकेट कीपिंग सेक्शन में सुदीगला आपके पास है, right hand batsman, right arm off spin bowler, सात मैचेस में 2021 में रन्स नौ कर रखे हैं, ओवर एक और विकेट एक। एक चीज़ ध्यान रखना, ये प्लेयर 2021-2020 में इतने ज़्यादा मैचेस नहीं खेला है, पता नहीं अभी भी प्रयाग सीसी से खिलाएगी या नहीं खिलाएगी, और अगर खिलाएगी भी बहुत नीचे आता है बैटिंग करने के लिए, तो इसे लेने का कोई मतलब नहीं है। हिलाल अहमद की अगर आप बात करो, विकेट कीपिंग सेक्शन में अगर आप देखो तीन ही प्लेयर हैं, उसमें तीनों के तीनों मुझे बढ़िया नहीं लग रहे हैं। हिलाल अहमद भी इतनी बैटिंग नहीं करता है, नॉर्मली कभी कभार किसी टी टेन में क्या होता था कि इसे ओपन करने भेज दिया जाता था, और यहाँ पर भी आप देखोगे कि कभी कभार ये ओपन करने आ भी सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, बट वही वाली बात है कि ये नॉर्मली ओपन नहीं करता और इतने रन्स भी नहीं करता है। दो हज़ार इक्कीस में नौ मैचेस में फिफ्टी फोर रन कर रखे हैं, हाईएस्ट स्कोर पच्चीस का है, एवरेज अट्ठारह, स्ट्राइक रेट एटी वन, चौके एक और छक्का एक। 2020 के भी stats देख सकते हो, इसमें इसकी एवरेज ज़्यादा थी और स्ट्राइक रेट भी ज़्यादा थी, बट 2021 में इसको ना मतलब नीचे भेजना शुरू कर दिया था। Arun Ashokanand right hand batsman, right arm medium fast bowler. Normally ये प्लेयर बॉलिंग भी करता है और बैटिंग भी करता है, बट 2020 में जब इसके टी टेन हुए थे ना, वहाँ पर इसने बहुत बॉलिंग करी। स्टार्टिंग में जब टी टेन शुरू हुए थे, अरुण अशोकनन कैप्टन था अपनी टीम का और बॉलिंग भी करवाता था, दो ओवर अपने कंप्लीट करवा कर देकर जाता था। फिर दोबारा ई सी एस हुआ यहाँ पर, इसने बॉलिंग करना बंद कर दी। और अभी के लिए 2021 में भी अगर आप देखो ना, 10 मैच में सिर्फ और सिर्फ चार ही ओवर करवाए हैं, जब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो कि यार बॉलिंग करवानी करवानी पड़ रही है तब। जब से कैप्टन बना है बॉलिंग नहीं करवाता है और बहुत कम चांसेस हैं कि अभी भी करवाएगा। बट आपके लिए बैट्समैन बहुत तगड़ा है, ओपन करता है, अपने आप को ओपन पे उतारता है, नहीं तो तीसरे नंबर तक आपको खेलता हुआ दिख ही जाएगा ये प्लेयर, और बहुत बढ़िया क्लीन हिटिंग करता है। दस मैचेस में रन अगर आप देखो दो सौ बारह, हाईएस्ट स्कोर पचपन, एवरेज तीस, स्ट्राइक रेट वन थर्टी फाइव, पचास एक बार कर रखा है, चौके अगर आप देखो अट्ठारह और छक्के यहाँ पर छः, ओवर चार और विकेट एक, बहुत इंपॉर्टेंट बहुत खास प्लेयर है, आराम से ट्राई कर सकते हो। सरन की अगर आप बात करो, left hand batsman, right arm medium fast bowler. अभी इस प्लेयर के ऊपर ना बहुत बड़ा प्राइस टैग लगा हुआ है कि ये प्लेयर बहुत बढ़िया है, है तो नॉर्मली बहुत ज़्यादा बढ़िया, बैटिंग करने भी आएगा। और, अ, 2021 में क्या था ना, चौथे नंबर पर भेज रहे थे इसे बैटिंग करने के लिए क्योंकि सुदेश को ऊपर भेजा जा रहा था। अब पता नहीं अगर ये आज के मैच में भी, मैं बैटिंग ऑर्डर देखूंगा, अगर आज के मैच में भी ये चौथे नंबर पर आता है तो मैं ट्राई नहीं करूँगा। क्यों नहीं करूँगा? क्योंकि टर्की के बॉलर्स इतने खास हैं नहीं, तो मानकर चलना कि भैया इनके ओपनर्स या नहीं तो तीसरे नंबर तक का प्लेयर ही आपको रन्स कर कर देकर चला जाएगा। तो वैसी टीम आपको बनानी पड़ेगी आज के मुकाबले में। 2021 में सात मैचेस में रन अगर आप देखो 129, हाईएस्ट स्कोर 56, एवरेज 43, स्ट्राइक रेट बहुत खास है यार, डेढ़ सौ की स्ट्राइक रेट कम नहीं होती है। पचास एक बार कर रखा है, चौके अगर आप देखो आठ और छक्के छः, बहुत इंपॉर्टेंट बहुत बढ़िया प्लेयर है, आराम से ट्राई कर सकते हो, कोई रिस्क ज़्यादा है नहीं। रोहित की सिलेक्शन सिर्फ और सिर्फ नौ परसेंट है, बट ये प्लेयर आपको बॉलिंग करवा कर देकर जाएगा और पूरे के पूरे ओवर करवा कर देकर जा रहा है, ऐसा नहीं है। 2020 में चार मैचेस खेले, उसमें आठ ओवर इसने करवाए। 2021 में सात मैचेस खेले, उसमें तेरह ओवर करवा कर देकर गया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बहुत खास प्लेयर है, बट प्लेयर्स ने इसको बहुत कम ले रखा है, सिर्फ और सिर्फ नौ परसेंट सेलेक्शन है इस प्लेयर की, जो बहुत ज़्यादा कम है। सात मैचेस में रन अगर आप देखो seventy seven, highest score twenty eight, average पच्चीस, स्ट्राइक रेट एक सौ चार, चौके नौ, ओवर तेरह और विकेट पाँच। फिर उसके बाद ग्लैडसन की अगर आप बात करो, right hand batsman, right arm slow bowler आपके लिए इतना खास प्लेयर है नहीं, ज़्यादातर इसकी बैटिंग भी नहीं आती है, बहुत नीचे आता है बैटिंग करने के लिए। एज अ हिटर रखा हुआ है बट ये हिट इतनी कर नहीं पाता है। प्रकाश की अगर आप बात करो, right hand batsman, right arm slow bowler, 2021 में पाँच मैचेस खेले हैं, उसमें चौदह रन कर रखे हैं और 2020 में चार मैचेस खेले हैं, उसमें इसने चार ओवर भी करवाए हैं। तो प्रकाश ना नॉर्मली ओवर नहीं करवाता है। एक मैच में मुझे याद है 2020 में इसने क्या करा था, दो ओवर करवाए थे और वहाँ पर ना तीन विकेट एक ही मैच में ले गया था, मतलब एक मैच में बहुत खास परफॉर्मेंस रही थी उसकी। उसके बाद इससे बॉलिंग करवाई भी नहीं गई है, तो नॉर्मली इतनी ज़्यादा बॉलिंग ये करता है नहीं। ये है प्लेयर आपके पास Sudesh, right hand batsman, right arm fast bowler, जिसकी सिलेक्शन एज अ कैप्टन 58% है और होनी भी चाहिए। ई सी एस में बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रही है प्रयाग, मतलब जो ये पूरा का पूरा सर्कल है ना प्रयाग सीसी का, बहुत बढ़िया प्लेयर है, ये सीनियर प्लेयर है, सबसे ज़्यादा सीनियर प्लेयर सुदेश ही है और बहुत बढ़िया क्लीन हिटिंग करता है, बीस्ट बोलते हैं इसे अपने सर्कल में। 2021 की अगर आप बात करो, 10 मैचेस में करीब करीब 300 रन, एवरेज 50 की कम नहीं होती है, ठीक है। स्ट्राइक रेट 200 के ऊपर की आपको देखने को मिलेगी। 50 जो क्रॉस कर रखे हैं वो तीन बार, चौके बाईस, छक्के बीस, ओवर अगर आप देखो तेरह और विकेट पाँच। अब यहाँ पर मेन प्रॉब्लम क्या है कि इस प्लेयर ने बॉलिंग करना छोड़ दी है अरुण अशोकनन इतनी बॉलिंग नहीं करवाता, इससे एक ओवर करवा देगा। अब ज़्यादा से ज़्यादा मुझे लगता है दो ओवर कंप्लीट भी करवा कर देकर जाने वाला है, क्योंकि अगर आप देखो दस मैचेस में कंप्लीट ओवर करवाता तो कहीं पर बीस या अट्ठारह ओवर आपको करवा कर देकर जाता। नॉर्मली टर्की जैसी टीम है उस हिसाब से मुझे लगता है सुदेश यहाँ पर बॉलिंग करवाएगा, बट हो सकता है कि स्टार्टिंग में आ, पहला ही मुकाबला तो एक आधी आपको बॉलिंग करवा कर देकर चला जाए। सात मैचेस में 2020 में भी स्ट्राइक रेट अगर आप देखो 198 की रही थी और 198 की स्ट्राइक रेट कम नहीं होती है। कयूर मेहता की अगर आप बात करो, राइट हैंड बैट्समैन आपके लिए, ऑफ स्पिन बॉलर आपके लिए 2021 में नौ मैचेस में ओवर अगर आप देखो चौदह और विकेट छः, एक बढ़िया प्लेयर है, बॉलिंग आपको कंप्लीट करवा कर देकर जाएगा, नॉर्मली कंप्लीट ही करवाता है, बट अरुण अशोकनन के ऊपर है। वैसे कयूर मेहता को बॉलिंग मिलती ही मिलती है, बीच के ओवर्स में कयूर मेहता को अरुण अशोकनन बॉलिंग देता ही देता है। Simit Patel right hand batsman, right arm medium fast bowler, 2021 में 10 मैचेस खेल रखे हैं, उसमें अगर आप देखो ओवर आठ कर रखे हैं, विकेट तेरह, तीन विकेट हॉल दो बार। एक बहुत बढ़िया ग्रैंड लीग का पिक आपके लिए, जिसके ऊपर किसी ने भी अभी के लिए ज़्यादातर सिलेक्शन नहीं की है ग्रैंड लीग में, एक आपके लिए बहुत बढ़िया पिक हो सकता है अगर ये प्लेयर खेलता है। और नवीन पद्मा राजू, पद्मा राजू की सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कम है और ये प्लेयर ना कयूर मेहता से भी ज़्यादा बॉलिंग करवाता है, ये चीज़ ध्यान रखना। सात मैचेस में चौदह ओवर कंप्लीट करवाए हैं, अपने पूरे मैचेस में दो दो ओवर करवाए हैं, ठीक है। पहली बात तो ये रन्स आपको कर कर देकर गया, कयूर मेहता से ज़्यादा रन्स कर कर देकर गया, क्योंकि पद्मा राजू को टीम ऊपर भेजती है। पाँचवें नंबर तक पद्मा राजू आपको बैटिंग करता हुआ दिख सकता है। सात मैचेस में सिक्सटी सेवन रन है और स्ट्राइक रेट अगर आप देखो वन ट्वेंटी एट की है, कम नहीं होती वन ट्वेंटी एट की स्ट्राइक रेट। और 2020 की भी अगर आप बात करो, पाँच मैचेस में आठ ओवर करवाए हैं, तो लगभग लगभग अपने ओवर्स कंप्लीट करवाता है, इसीलिए मैंने नवनीत पद्मा राजू को रखा हुआ है अभी के लिए अपनी टीम में। कुशल मेंडन की अगर आप बात करो, प्लेयर खास है, ओवर आपको करवा कर देकर जाएगा, बट इतने ज़्यादा ओवर्स नहीं करवा कर देकर जाता, शायद शायद टीम अभी के लिए इसे खिलाए भी ना। अब बॉलिंग सेक्शन में समीरा की सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है और अब आपको ये देखकर चलना है कि समीरा को लेना है या तो अली हसन सितार को लेना है। मैं इन दोनों प्लेयर्स के ऊपर ही ज़्यादातर फोकस कर रहा हूँ। क्यों कर रहा हूँ इन दोनों प्लेयर्स के ऊपर ही ज़्यादा फोकस? क्योंकि ये ही दोनों प्लेयर्स हैं इनके जो मेन बॉलर्स हैं, ठीक है। ये आपको चार ओवर करवा कर देकर जाएंगे अगर ये दोनों के दोनों खेल जाते हैं। मानकर चलो दोनों खेलते हैं, चार ओवर आपके यहाँ से आएंगे। अब उसमें से एक ओवर आ सकता है सुदेश का, ठीक है। पाँच हमारे पास ओवर हो गए, दो ओवर रोहित पक्का करेगा, पाँच दो सात, और अब बचते हैं तीन ओवर, ठीक है। टी तीन ओवर वो बढ़ जाएंगे, गारंटी है तीन ओवर। एक बॉलर नहीं करवा, मतलब एक ये नहीं होगा कि दो बॉलर में तीन ओवर बढ़ जाएंगे, नहीं होगा। तीन ओवर तीन बॉलरों में ही बटने वाले हैं और वहाँ पर थोड़ा ज़्यादा टी टेन में रिस्क आ जाता है कि यार एक भी विकेट कोई भी प्लेयर ले जाता है तो फिर वहाँ पर आपको थोड़ा सा लॉस हो जाता है। सेलवन की अगर आप बात करो, ये भी प्लेयर वो हो सकता है कि भैया जो एक आधा ओवर आपको करवा कर देकर जाए। नॉर्मली विकेट्स इतनी ज़्यादा है नहीं, बट टर्की की टीम के पास इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस है नहीं टी टेन खेलने का। उस हिसाब से अगर आप देखोगे तो सेलवन भी आपके लिए ग्रैंड लीग का बहुत खास बहुत बढ़िया पिक होने वाला है। जहांगीर वानी आपके पास है, चार मैचेस में रन अगर आप देखो तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ बीस, ओवर दो और विकेट जीरो।
इस प्लेयर को ना ही इतना खिलाया गया है और ना ही इतने मौके दिए गए हैं। फिर उसके जोसेफ की अगर आप बात करो, पाँच मैचेस में टी टेन में दो हज़ार बीस में ही खेला था, दो हज़ार इक्कीस में कोई टी टेन नहीं खेला है, उसमें पाँच मैचेस में सात ओवर करवाए, विकेट तीन। पता नहीं टीम खिलाएगी भी या नहीं खिलाएगी। मेरे हिसाब से यहाँ पर जो तीन बॉलर खेलने वाले हैं वो समीरा, अली हसन और यहाँ पर सेलवन। और ये भी हो सकता है कि इन तीनों में से सिर्फ और सिर्फ कोई दो ही खेलें, क्योंकि एक एक्स्ट्रा ऑलराउंडर खिला सकती है टीम या तो एक एक्स्ट्रा बैट्समैन खिला सकती है टीम। तो वो चीज़ आपको देखकर चलनी है। ग्रैंड लीग पिक्स कौन कौन से हैं? रोहित जिसकी सिलेक्शन सिर्फ और सिर्फ नौ परसेंट है, कुशल मेंडन जिसकी सिलेक्शन है ही नहीं, सिर्फ दो या पाँच परसेंट के करीब सिलेक्शन है इसकी, और अली हसन सितार इकतीस परसेंट सिलेक्शन है इस प्लेयर की और बहुत खास प्लेयर है। अभी यहाँ पर हम टीम डिस्कस कर लेंगे। अपडेट आपको टेलीग्राम पर देखने को मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कहाँ पर डिस्क्रिप्शन में भी होगा, कमेंट सेक्शन में भी होगा। टेलीग्राम पर जुड़ना ज़रूरी है क्योंकि वहीं पर ही आपको फाइनल अपडेट मिलने वाला है। अब अगर आप देखो यहाँ पर तीन प्लेयर्स हैं विकेट कीपिंग सेक्शन में, हिलाल और यहाँ पर ओनूर आपके पास है, उदिगला। उदिगला की सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कम है और होनी भी चाहिए क्योंकि इसकी बैटिंग नहीं आती है, ठीक है। ओनूर आपको बॉलिंग करवा कर देकर जा सकता है, ग्रैंड लीग में बहुत बढ़िया पिक हो सकता है अगर टीम इसे खिलाती है। और अगर ये विकेट कीपिंग नहीं करता है ना ओनूर तो पक्का बॉलिंग करवाएगा। और नॉर्मली टी ट्वेंटी आईज और टी ट्वेंटी में इसने बॉलिंग करवाई है, चाहे विकेट नहीं लेकर गया है वो अलग बात है, बट बॉलिंग आपको करवा कर देकर जाएगा। तो ग्रैंड लीग में एक खास प्लेयर हो जाता है आपके लिए। और हिलाल अहमद की अगर आप बात करो तो ऑब्वियस सी पिक होने वाली है और सबके सब इसी को पिक कर कर लेकर जाने वाले हैं, क्योंकि चाहे ये प्लेयर ओपन करे ना करे, नीचे है बैटिंग करने के लिए, क्योंकि विकेट कीपर टीम के लिए, प्रयाग के लिए विकेट कीपर यही होने वाला है। मुझे नहीं लगता सुदीत उदिगाला को टीम अभी के लिए खिलाने भी वाली है। बैटिंग सेक्शन में आपके पास बहुत सारे प्लेयर हैं, बहुत सारे प्लेयर हैं। और दर्शक की सिलेक्शन क्यों है इतनी ज़्यादा, सबसे पहले तो ये सुन लो, क्योंकि इसने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल खेल रखे हैं। सबसे पहली बात तो ये टर्की के लिए, दूसरी बात ये इसके stats सबके पास हैं, और तीसरी बात ये कि भैया इसके ऊपर मतलब चार प्लेयर्स तो आपको एटलीस्ट यहाँ पर लेने ही लेने हैं ज़फ़र की टीम के, तो इस वजह से यहाँ पर दर्शक की सिलेक्शन ज़्यादा है। मेरे हिसाब से अगर इलेच खेलता है, इलेच के ऊपर मैं जाऊँगा, इलेच को मैं ट्राई करूँगा। आप ट्राई करने वाले हो या नहीं करने वाले वो आपके ऊपर है। अरुण अशोकनन, फिर उसके बाद यहाँ पर सुंदरवन आपके पास है, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। देखो वैसे अभी स्टार्टिंग में मैंने इसे ड्रॉप करने की सोची थी, बट वो ये कि इसकी जगह लेंगे किसी का, एक्स्ट्रा बॉलर ले सकते हो, बट एक आधी ओवर ये भी आपको करवा कर देकर जाएगा, तो ये बहुत बढ़िया प्लेयर होने वाला है। फिर उसके बाद रोहित देश मुनिया, अग इसकी बात करोगे ना तो यार ये प्लेयर है बहुत बढ़िया, बट वही वाली बात है इसकी सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कम है। क्यों है इसकी सिलेक्शन कम? क्योंकि ऑलराउंडिंग सेक्शन में ज़्यादातर प्लेयर्स ने कयूर मेहता को पिक कर रखा है। मैं भी कयूर मेहता को पिक करता अगर पद्मा राजू नहीं खेलेगा तो। अगर पद्मा राजू खेल जाता मैं कयूर मेहता को ड्रॉप कर जाऊंगा, और या तो आप एक एक्स्ट्रा पिक रख सकते हो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। रोहित देशमुनिया की जगह आप कयूर मेहता को भी पिक कर सकते हो। कई सारे मतलब प्रयाग सीसी में कई सारे प्लेयर्स हैं जो आपको विकेट लाकर देकर जा सकते हैं, और नॉर्मली फोकस उसी के ऊपर किया जा रहा है कि प्लेयर्स कौन कौन से विकेट आपको लाकर देकर जाएंगे। ए इलाइच आपके पास है, इलाइच is a good pick, आप आराम से ट्राई कर सकते हो। इसने काउंटी भी खेल रखा तो इसीलिए मैंने इसके ऊपर ज़्यादा फोकस करा है। नीचे वाले प्लेयर्स बहुत कम है कि यार वो खेलेंगे भी।
उसके बाद अगर आप देखोगे यहाँ पर सुदेश विक्रम शीरा, फिर यहाँ पर रोहित आपके यहाँ पर आपके पास मुल्ला ज़दा है। मुल्ला ज़दा ने भी बहुत बढ़िया परफॉर्म करा है, इसीलिए इसकी सिलेक्शन 85 परसेंट है। कयूर मेहता को ट्राई कर सकते हो। देखो पद्मा राजू या कयूर मेहता, सेफ जाना चाहते हो कयूर मेहता, रिस्की जाना चाहते हो पद्मा राजू। एक टीम से तो काम बनने वाला है नहीं, वो वाली बात है कि आपको टीम्स तो ज़्यादा बनानी पड़ेंगी, बट अभी आपके लिए कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट हो मेरे हिसाब से पद, पद्मा राजू, क्योंकि कयूर मेहता बॉलिंग करवाएगा, एक आधा ओवर आपको करवा कर देकर जाएगा, बहुत ज़्यादा कम होता है कि यार ये दो ओवर आपको कंप्लीट करवा कर देकर जाए, तो उस हिसाब से अगर आप देखो तो पद्मा राजू आपको ऊपर आएगा बैटिंग करने के लिए। नॉर्मली अगर आप मानकर चलो कि विकेट्स गिर जाती हैं, टर्की के बॉलर्स विकेट ले जाते हैं, तो फिर पद्मा राजू ज़्यादा जल्दी आएगा as compare to Kayur Mehta. Bowling section में मधुरंगा की सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है, ये नॉर्मली बॉलिंग बहुत बढ़िया करवाता है, बट विकेट इतनी नहीं चटका रखी है, और यहीं पर ये रिस्क आ जाता है कि टर्की के प्लेयर्स इतने ज़्यादा बढ़िया है नहीं, मतलब ज़फ़र के प्लेयर इतने ज़्यादा बढ़िया है नहीं, ZTB के क्लब की मैं बात कर रहा हूँ, इतने ज़्यादा बढ़िया है नहीं, और यहाँ पर मधुरंगा जैसा प्लेयर आपको विकेट लाकर देकर जा सकता है। सात चार का रेशो आपको बनाना है, मैंने भी सात चार का ही बनाया है। यहाँ पर अभी के लिए ज़कार को पिक कर रखा है, जिसने बहुत बढ़िया परफॉर्म करा है टर्की चैम्पियनशिप में, तेरह विकेट लेकर आना चार मैचेस में मजाक नहीं होता है, और बहुत बढ़िया प्लेयर है। फिर उसके बाद अल्टा आपके पास है, अल्टा की सिलेक्शन वैसे भी सत्तर परसेंट है, और अली हसन सितार को पिक करा है। अब आप अगर सेफ जाना चाहते हो ना, इससे ही आपको सेफ टीम पता लग जाएगी। यहाँ पर हिलाल को लो, फिर यहाँ पर अगर आप देखो तो अरुण अशोकनन तो ऑब्वियस सी बात है सभी के सब लेंगे। मैं आपको ना एक अभी सेफ टीम भी बनाकर दिखाऊंगा, उससे पहले कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं। यहाँ पर अरुण अरुण अशोकनन एक बहुत खास प्लेयर है as a captain vice captain. फिर दूसरी अगर आप बात करोगे तो सुदेश विक्रमशीरा बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है as a captain vice captain. और बॉलिंग सेक्शन में जिसे आप सोचते हो कि यार बहुत बढ़िया प्लेयर है, जैसे मधुरंगा की सिलेक्शन ज़्यादा है ना, तो उस प्लेयर की अगर आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी देखोगे, मैंने देखी नहीं है, एक बार हम देख लेते हैं इसकी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी है कितनी। तो अगर यहाँ पर हम देखें तो इसकी ज़्यादा ही होगी, यहाँ पर अगर आप देखो ज़्यादा नहीं है, एक परसेंट और दो परसेंट ही है, बट स्टिल ये प्लेयर आपके लिए बढ़िया होने वाला है। यहाँ पर अगर आप देखो तो जो ऑलराउंडर्स है उनके ऊपर ज़्यादा फोकस करोगे, जैसे रोहित देशमुनिया जिसके ऊपर सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कम है, बट अगर आप इस प्लेयर को कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी देते हो, बॉलिंग बैटिंग दोनों करवा कर देकर जाएगा, बस बैटिंग ऑर्डर का है कि बैटिंग ऑर्डर में कहाँ आता है। अब अगर आप यहाँ पर देखो सेफ टीम की जो मैं बात कर रहा, सेफ टीम आप ऐसे ही बना सकते हो भैया जो सिलेक्शन बाय वाली है, ठीक है, क्योंकि उसमें ज़्यादातर प्लेयर्स की वो है कि सभी ने अच्छे अच्छे प्लेयर्स ले ही रखे हैं। Kayur Mehta obviously first choice होने वाला है सभी की, एंड पद्मा राजू नहीं होने वाला है, वो मुझे पहले ही पता है कि पद्मा राजू को फर्स्ट चॉइस नहीं मिलने वाली है। यहाँ पर डी सुर्खी का थोड़ा ज़्यादा कंट्रोवर्शियल हो सकता है कि यार इतना ज़्यादा सेफ पिक है या नहीं, मेरे हिसाब से तो नहीं है डी सुर्खी इतना ज़्यादा सेफ पिक। यहाँ पर आप एक चीज़ और कर सकते हो, के कलंदर को भी पिक कर सकते हो, एक बहुत खास प्लेयर है के कलंदर, आप आराम से ट्राई कर सकते हो। तो ये कुछ प्लेयर्स हैं आपके लिए, मैं आपको telegram पे प्रोवाइड करवा दूंगा। सबसे पहली टीम की अगर आप बात करो, Arun Ashokanan as a captain, वाइस कैप्टनसी यहाँ पर वक्रम शीरा है। उसके बाद अगर आप देखो तो एन पद्माराजू, फिर उसके बाद यहाँ पर मुल्लाज़ादा आपके पास है, फिर सुरेंद्र आपके पास है, रोहित देशमुनिया आपके पास है, हिलाल अहमद, ए इलाइच, फिर उसके बाद अगर आप देखो अली हसन सितार आपके पास है, जी अल्टा, और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एम जरगार आपके पास है। ये पूरी की पूरी टीम आपके लिए small league small grand league, वैसे ज़्यादा रिस्की है, अगर आप देखोगे ना तो आप इस टीम को ग्रैंड लीग में भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, रिस्की टीम है। सेफ टीम की अगर आप बात करो, ये आपके लिए सेफ टीम। कैप्टनसी की अगर आप देखोगे तो वक्रम शीरा जो फेवरेट कैप्टन है सबका। वाइस कैप्टनसी आप अगर और फेवरेट देना चाहते हो अरुण अशोकन को दे सकते हो। उसके बाद यहाँ पर ये दुर्शक आपके पास हैं, एच अहमद आपके पास है, कयूर मेहता, फिर उसके बाद यहाँ पर मुलाज़दा आपके पास है, ए सिटिन आपके पास है, फिर उसके एस मधुरंगा, फिर उसके एल सेल्वम और यहाँ पर जी अल्टा। पूरी की पूरी टीम आपके लिए small league small grand league favourable team है। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।